सिंधु बार्डर पर एक सक्स की निर्मम हत्या के बाद निहंग सिख फिर चर्चा में हैं निहंग सिखों पर हत्या का आरोप लग रहा है लेकिन सच्चाई पुलिस की जाच के बाद ही सामने आपाएगा सिंधु बाडर पर एक सक्स की निर्मम हत्या के मामले में सुकरवार को निहंग सरब जीस सिंग ने पुलिस के सामने सिरिंडर कर दिया सोसल मेडिया पर इस निर्मम हत्या की तस्वीर तेजी से फैल रही है और जिसने भी ये तस्वीर देखी उसे इस घटना की घोर निंदा की इस घटना के सामने आने के बाद ये आरोप लगाया गया कि निहंग सिक्खो ने रूह कपा देने वाली इस घटना को अंजाम दिया है सक्स का हाथ कार दिया था ये भी आरोब सामने आया की सक्स को सिख धार्मिक पवित्र पुस्तक का अपमान करते हुए पकड़ा गया था जिसके बाद उसकी हत्या कर दी लेकिन सच क्या है ये तो पुलिस जाज के बाद ही सामने आ पाएगा लेकिन इस घटना में निहंग सिखो को एक बार फिर सुर्खियों में ला दिया है आखिर निहंग सिख काॉन है और इनका इतिहास क्या है ये चर्चा का विसे बन गया है दरसल निहंग सिख फार्शी सब्द है जिसका अर्थ मगर मच्च या कमल या तलवार होता है लेकिन इनकी विशेस्ता संस्कृत के सब्द निसंक से ज्वादा मिलती जुलती मालूम पड़ती है जिसका अर्थ निडर और सुद्ध होता है जानकारी के मुताबिक सिखों के सामने अकरामक तबके को ये नाम मुगलो ने दिया था जिसके पीछे मानेता ये मानी जाती है कि जिस तरह से पानी में मगरमच को हराना मुश्किल होता है ठीक उसी तरह से युद्ध में निहंगों को मात देना आसान काम नहीं है निहंग सिखों को एसा लडार का बनाने का स्रे सिखों के दसमे गुरू गोविन सिंग को जाना जाता है गुरू गोविन सिंग के चार बेटे थे अजीज सिंग, जुजहार सिंग, जुरावर सिंग और फतेह सिंग फतेह सिंग सबसे छोटे बेटे थे माना जाता है कि एक बार तीनों बड़े भाई आपस में युद्ध का अभ्यास कर रहे थे इसी दोरान फतेह सिंग भी वहाँ पहुचे और युद्ध कला सिखने की इच्छा जताई इस पर बड़े भाईयों ने उसे कहा कि अभी आप छोटे हैं और जब बड़े हो जाएंगे तब ये सीख लेना कहा जाता है कि आपने तीनों बड़े भाईयों की इस बात पर फतेह सिंग नराज हो गए वो घर के अंदर गए और निले रंग का लिवास पहन कर सीर पर एक बड़ी पगड़ी बांधी और हाथ में तलवार और भाला लेकर पहुच गए उन्होंने अपने भाईयों से कहा कि अब वो लंबाई में तीनों के बराबर हो गए हैं गुरू गोविन सिंग ये सब देख रहे थे फतेह सिंग की बावदरू से वे प्रभावित हुए और तब जाकर चारो भाईयों को उन्होंने यूद धकला सिखाई मानता है कि फतेह सिंग ने अपने बड़े भाईयों की बराबरी करने के लिए जो चोला पहना था वही आज के निहंग सिंग पहनते हैं फतेह सिंग ने जो हतियार उठाया था आज भी निहंग सिंग उसी हतियार के साथ दिखते हैं निहांक सिंग अपने धर्म के लिए हर समय समरपित होते हैं और आम सिखों को मानावता का विसेश द्यान रखने की और प्रेरीद करते रहते हैं निहांक सिखों के धर्म चिन, आम सिखों की अपिख्छा, मजबूत और बड़े होते हैं जन्मस लेकर जीवन के अंतक जितने भी जीवन संसकार होते हैं सिख धर्म के अनुसारिये उनका प्रेम से निर्वहन करते हैं अतीत में निहंग सिखों ने अपने धर्म को बचाने के लिए कई लड़ाईयां लड़ी हैं और अपना बलिदान दिया है लेकिन उनकी यही बहुदरी उन्हें कटर भी बनाती है जिसके वज़र से इनका विवादों से नाता रहता है निहंग सिखों पर सबसे बड़ा आरोप लागडाउन के दवरान अप्रेल 2020 में लगा था आरोप लगा था कि उन्होंने एक पुलिस कर्मी का हाथ कार दिया था इसके बाद कई निहंग सिखों को गिरफतारी हुई थी दोस्तों आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा आप हमको कमेंट करके जरूर बताईएगा वीडियो को सेर करिएगा और लाइक करिएगा मिलते हैं एक और वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते साइनिंग आउट वंदे मातरम